हाई फ्रेंड्स मैंने बेस्ट बॉडी वाशिस पर एक वीडियो बनाया था लेकिन कई लोगों को साबुन से नहना पसंद है तो उनके लिए कुछ अच्छे साबुन मैं आपको बताने जा रही हूँ पहला है पियर्स प्योर एंड जेंटल सोप ये डर्मिटॉलजिस्ट का सबसे पुराना रिलाइबल और स्किन को कोई नुकसान न पहुंचाने वाला साबुन है इसमें ग्लिसरीन और नैचरल ओइल्स हैं जो स्किन को साफ करते हैं लेकिन उसको सुखाते नहीं हैं सिर्फ एक प्रॉब्लम है कि इसमें ग्लिसरीन होने के कारण ये बारिश के मौसम में हवा से पानी सोपता है और थोड़ा नरम हो जाता है दूसरा है मैसोर सैंडल सोप इसमें प्योर सैंडल बॉड ओईल ग्लिसरीन और वेजिटेबल ओईल्स हैं जो स्किन को सॉफ्ट और प्रॉब् करता है यह इंडिया में बनने वाला सबसे पहला प्रीमियम साबुन है तीसरा है सीटाफिल क्लेंजिंग एंड मॉइस्टिराइजिंग सोप यह ड्राइ स्किन वालों के लिए बहुत अच्छा है इसकिन को साफ करता है लेकिन उसे सुखाता नहीं है चौथा है सॉइल एंड सैंडल बूड एंड टर्मिरिक सोप इसमें चंदन का तेल हल्दी का एक्स्ट्रैक्ट और ग्लिसरीन है जो स्किन को इंफेक्शन से दाग धबों से बचाते हैं और उसे बिलकुल सॉफ्ट रखते हैं अब उन लोगों के लिए जिन्हें बार बार स्किन पर फंगल और बैक बहुत प्रभावशाली नैचरल एंटिसेप्टिक है यह फंगस बैक्टीरिया और वाइरस के इंफेक्शन और एलर्जी से स्किन को बचाता है चेचक या स्मॉल पॉक्स की बिमारी में भी नीम के पत्तों को पानी में उबाल कर उस पानी से नहाने से चेचक जल्दी ठीक ह होती है और दाग नहीं छोड़ती है नीम के साबुनों में मेरे ओपिनियन में सबसे अच्छे हैं मार्गो नीम सोप पतांजली नीम कांती और खादी नैचरल नीम सोप दोस्तों आशा है इस वीडियो में मैंने जो साबुन बताए है वो आपकी स्किन के लिए बहुत लाबकारी होंगे और आपकी स्किन को सही और सुरक्षित रखेंगे थैंक यू